Bollywood actress Swara Bhaskar अक्सर गवर्नमेंट को लेकर, पॉलिटिक्स को लेकर अपने विचार बिल्कुल खुले तरीके से सोशल मीडिया पर पोस्ट करती है और इसके लिए उन्हें कई बार ट्रोल भी किया जाता है। स्वरा की तरह ही एक और एक्टर है जो इस वक्त रूलिंग गवर्नमेंट पर जमकर बरस रहे हैं। कोविड के कारण जो हालात हुए हैं उन पर टिप्पणी कर रहे हैं। इसके कारण उनका कहना है कि उन्हें धमकी भरे कॉल्स भी मिले हैं, उन्हें रेप और मार देने की धमकियां मिली है, लेकिन उसके बावजूद वो चुप नहीं होंगे, वो गलत के खिलाफ आवाज़ उठाते रहेंगे। सिद्धार्थ इनका नाम है, जिन्हें हम रंग दे बसंती जैसी फिल्म में देख चुके हैं। और सिद्धार्थ ने जब से पॉलिटिक्स पर या पॉलिटिकल मुद्दों पर खुलकर बात करना शुरू किया है, तब से उन्हें साउथ की Swara Bhaskar कहा जाने लगा है। ये बात खुद सिद्धार्थ ने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर कही। सिद्धार्थ ने कहा कि हिंदी स्पीकिंग जो लोग हैं वो मुझे साउथ की Swara Bhaskar कहने लगे हैं, लेकिन मैं इन सबको ये क्लियर कर दूं, मैं बहुत खुश हूं Swara Bhaskar का टैग लेकर, फिर Swara Bhaskar कहीं से भी हो, वो बहुत अच्छी लड़की है और बेहद क्यूट है। सिद्धार्थ के इस ट्वीट पर Swara Bhaskar की भी नजर पड़ गई, जिसके बाद Swara Bhaskar ने रिएक्ट करते हुए कहा, आप पूरे देश के सिद्धार्थ हो और हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं। Thanks कहकर उन्होंने भी स्वरा को हॉटी बुलाया है। आपको बता दें कि सिद्धार्थ इस वक्त चर्चा का विषय है क्योंकि कई सारे मंत्रियों पर उन्होंने सवाल उठाए हैं। साउथ के तेजस्वी को उन्होंने आतंकवादी से कंपेयर किया था, तब वो ट्रोल हो गए थे और उन्होंने बी जे पी के I T cell पर इल्ज़ाम लगाया कि उन्होंने सिद्धार्थ के मोबाइल नंबर लीक कर दिए, जिसके बाद उन्हें इस तरह की धमकियां मिल रही है। तो सेम तरह की सोच रखने के कारण, सेम एजेंडा को सपोर्ट करने के कारण स्वरा और सिद्धार्थ को कंपेयर किया जा रहा है। वहीं इस कंपैरिजन को इन दोनों ने खुले बाहों से welcome कहा है और एक दूसरे के साथ फ्लर्ट करते भी नजर आए हैं। जहां स्वरा को सिद्धार्थ ने क्यूटी कहा, वहीं स्वरा ने सिद्धार्थ को हॉटी कहा।